कि उत्रखंड में सीम बदलने की सुगबगाहट हुई तेज मुक्यमत्री तीरत सिंग रावत ने बीजेपी राश्ट्री अध्यक्ष जेपी नडडा सी की मुलाकात अमित शाह के साथ भी हुई बैटा उत्रखंड के जोमेश पवार ने बनाया गीर्तिवान सतोपंत की साइकल से पूरी की 50 किलोमीटर की दूरी बीजेपी नेत्री ने अपनी पार्टी के विधायक पर लगाया रेप का आरोप पुलिस ने कोट के आदेश के बाद दर्ज किया मुकद्मा जमु कश्मीर के पुलवाओं में आतंकियों के साथ सुरक्षाबलों की मुटबेड जवानों ने पांच आतंकियों को किया धेर एक जवान शहीद देश के बारा राज्जियों में डेल्टा ए प्लस वेरियंट से संक्रमर के 56 मामले आये सामने सरकार ने कहा कोरोना नियमों के पालन में ना करें लापरवाई नमस्कार स्वागते आप सभी का हमारे इस बुलिटिन में मैं हूँ आपके साथ शिवम्यादव बीजेपी की महला नेता ने थाना बहादराबाद में बीजेपी विधायक सुरेश राठोल के खिलाफ बलातकार का मुकदमा दर्ज कराया है पुलिस ने कोट के आदेश के बाद विधायक सुरेश राठोर के खिलाफ आईपीसी की धारा 376 के तेयत मुकदमा दर्ज किया है आपको बता देंगे कुछ दिन पहले विधायक ने सुरेखा और उसके दो अन्य पत्रकार साथियों पर ब्लैक मेल करने का आरोप लगाते हुए ज्वालापूर कोटवाली में मुकदमा दर्ज कराया था विधायक ने महिला पर 36 लाख रुपए रंगदारी मांगने का आरोप लगाया था जिसमें ज्वालापूर पोलिस ने महिला को गिरफतार कर जेल भीज दिया था वहीं बीजेपी विधायक सुरेख राठोर का कहना है कि ये मेरे खिलाफ राजनी तेक शड़यांत रहे मेरे विरोधियों ने साजिश रचकर मेरे खिलाफ ये काम किया है इस कथित महिला नेता और इसके साथियों के खिलाफ मैंने पहले ही ज्वालापूर कोतवाली में रंगदाली का मुकदमा दर्च कराया था कि अब इसके ना चाहता हूं और मांग करता हूं सरकार से के मेरी जान माल को खत्रा मैं मैंने पहले भी अपनी सुरक्षा की दिश्टी से बात की थी मैं इस पश्च करना चाहता हूं जो लोग कि उस रंगदाली के के स्क्राणव करके ऑधालफ को गुमरा करके ना उन्होंने अदालत को ये बताया कि वो थी बेल पर छूटकर रहे हैं वह रंगदाली के स्क्राणगार चाहर र करके मैं पुलीस पिर साथन से भी अपील करता हूँ कि इस केस की पूरी जाच करें और इस वक्त जादा जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे समाधाता इंतजार फोन लाइन पर जोड़ चुके इंतजार क्या ये मामला है क्योंकि मामला तो पूरा उलटता ही नजर आ रहा है जो मामला है ये हर्दवार शी विदान सबा जवालापुर का मामला है जो थाने विदायक इस पूरे साथ हूए जो जो महिला है इस इसने ये मुगड़ा दर्च करा रहा है वो भाजबा की नेट्री बताई जा रही है लेकिन आपको ने बता दो कि कुछ दिन पूरू विदायक ने इसी महिला के ओपर 66 लाग रुपे की रहंगदारी मांगने का आरोब भी लगा था जिस सम्मन में ठाना जवालापुर से यह महिला अपने दो अनने साथे के साथ जेल भी गई थी पूरे मामलेव के बाद पार्टी पदादिकारियों की क्या कुछ बयान आया है उनकी तरफ से जी बिल्कुल मैं आपको बता दूँ जो इत्ताने विदायक जब उनसे बाचित की गई तो इत्ताने रेक्टर कहना यह है कि जो राजनेतिक कंतर जो मेरे विरोगोदी लोग है उनका जो यह साजित है और एक राजनेतिक साजित का एक को रुप दिया गया है जो यह मुगा भाजपा सरकार की ओजनाओं से तरस्त होकर आम जनता के पक्ष में कॉंग्रिस कारेकरताओं ने प्रदर्शन किया यह बात लालकुआ की है कॉंग्रिस ने प्रदर्शन के दौरान कहा कि बीजेपी अपना वादा निभाए और बिंदु खत्ता को राजस्तों गाउं कॉंग्रिस नेताओं ने कहा कि प्रदेश की डबल इंजन भाजपा सरकार ने लालकुआ विधानसवा शेत्र के साथ सोतेला व्यभार किया है वर्तमान सरकार द्वारा बीते साड़े चार सालों में लालकुआ में कोई भी विकास कारें नहीं करवाया गया है देखिए आज लालकुआ विधानसवा में पूर में 2017 में जब चुना हुआ था भाजपा ने कहा था कि हम बिंदुखत्ता को राजस्तु गाउं बनाएंगे अब पांस साल पूरो होने वाले हैं वो घोशला इनकी दस्की तस रखी हुई है उसके बाद कॉंग्रेस समय में जितने भी विकास कारी हुए चाहे गौलापार का अंतराजी बसड़ा हो अंतराश्टी जू हो अंतराजी स्टेडियम जिसमें खेल होने थे हमारे युवा भाईयों के उसमें इस समय इतनी बड़ी घास जम चुकी है कि उसकी सपाई तक का नहीं कर पा रही है इसकाई उसके बाद इस बारा दुसरी कोरोना काल के बीच पंचाय चुनाव की सुखबुगहाट अब तेज हो गई है आलंकि अभी भी प्रदेश वर में रियायतों के साथ कोविड कर्फ्यू लगा हुआ है पंचाय चुनावों को लेकर वोटर लिस्ट संशोधित करने का कारे किया जा रहा है हरेद्वार के ना मतदान का अधिकार उनसे चीना जा रहा है जो मानवा अधिकार का हनन भी है ग्रामिलों का साफ कहना है कि वो ब्लॉक शेत्र के मूल लिवासी है और पुस्तेनी संपत्ति के वारिज भी लेकिन उसके बावजूद वोटर लिस्ट से नाम काट दिया गया है वहीं रोड़की के ESDM पूरन सिंग राना का कहना है कि चुनाव से पहले मतदान सूची को ठीक कराने का कारे किया जा रहा है किसी ग्रामिल का नाम वोटर लिस्ट में नहीं आया है तो उसे नियम अनुसार जोडने की प्रक्रिया है मतदान सूची ब्लॉक इस्तर से लेकर जिला इस्तर तक त्यार की जा रही है तो पांतिक अपनी आपतिक फुटफ कर सकता है तो दावा दे सकता है नाम एड करने के लिए यह किसी विप्तिका नाम में दिरेशन के लिए तो अगर कोई बेक्तिक पिस्तर देखा कर रवाना किया यह अब्यान वर्ड विजन संस्था द्वारा चलाया जा रहा है इस मौक संस्था की ओर से कोविट रोगधाम के लिए प्रिचार पसार किया रहा है वर्ड विजन संस्था द्वारा मोवाइल वेन में स्क्रीन लगा कर पॉड़ी और पावो विकास खंड के विभिन इस्थानों में पहुंचकर लोगों को कोविट रोगधाम हेतु जाग रुक किय जाए जाएगा जिससे आम जन्मानस कोविट 19 सक्रमर से बचाव कर सकेगा उन्होंने का कि वर्ड विजन संस्था ने तेरा दिनों के लिए इस अभियान को चलाया है यह कारिकर मुख्य बाजार विद्यालाय समेथ अन्य स्थानों पर किया जाएगा वर्ड विजन की तरफ से जो एंजियो है उन्होंने एक अच्छी प्रयास किया है उन्होंने एक शकार अत्म विष्टिस से एक कोविड के प्रचार पसार हेतू आम जन को जागर करने के लिए और कोविड से बचाव के सभी जानकारियां आम जन्ता तक पहुचाने के लिए प्रवती जिलों को विकास प्राधिकरण में शामिल किया जाने को लेकर लोगों में काफी आक्रोश है इस्थानी लोगों को कहना है कि परवती इलाकों को प्राधिकरण में शामिल कर दिया गया है जो मानकों को पूरा नहीं कर पा रहे हैं मकान निर्माल कराने के लिए मानकों को पूरा करने में समस्याएं होती हैं प्रादिकरण में नक्षा पास कराने के लिए जद्दो जहद करनी पड़ती है नगर पालिका अधिक्ष प्रकास जोशी का कहना है कि सरकार ने जिला विकास प्राधिकरण को 2016 के पहले का रखने का आदेश तो दे दिया था लेकिन पालिका को नक्षा पास करने को लेकर कोई इसपश्ट आदेश नहीं दिये थे ऐसे में भवन निर्मान का नक्षा पास कराने के लिए लोग विकास प्रादिकरण के चक्कर लगा रहे हैं जिसमें लोगों का अधिक समय लग रहा है आम आदमी पार्टी ने भारती जंता पार्टी सरकार पर शहीद के परिजनों के साथ चलावा किये जाने का आरोप लगाते हुए प्रदर्शन किया पार्टी के नेताओं ने बीजेपी पर जम कर निशाना साधा और नारिबाजी की आम आदमी पार्टी के जिला सचिप इंदरजीत सिंग ने बताया कि उतराखंड राज्य निर्मान आंदोलन में हमारे शहीदों और आंदोलनकारियों का बलेदान अविस्मरनी रहा है लेकिन भाजपा ने आंदोलनकारियों के अधिकारों पर लगातार चोट की है आंदोलनकारियों को सरकारी सेवाओं में दिये जारे आरच्षन का मामला भी सरकार की लापरवाई की चलते कोट से निरस्त कर दिया गया जिला संगठन मंत्री दीन दयाल सिंग ने भाज़पा की नियत में खोट अंदलनकारियों के हग पर चोट का नारा देते हुए बीजेपी पर गंभीर आरोप लगाये अंदलनकारियों के सम्मान में आज जरूरते हैं और आगे भी संगर्स करने के लिए जरूरते आएगी बाज़पर में आमाड़ी पाराटी के कारिकरता उन्हें सरकार के खिलाफ जरूरते करते हुए नार्यवाजी और इस वक्त हमारे साथ जादा जानकारी के लिए हमारे समाधता गुलबेज सीधे फोन लाइन पर जुड़ जूँए गुलबेज क्या कुछ जानकारी है इसमें आम आदमी पार्टी के कारेकरता साफ तौर पर काफी आक्रोशित नजर आ रहे हैं जी सर बहुत जादा आक्रोशित यहां पर ने क्या है अम आदमी पार्टी ने शहीत sözs छोः पर अम आदमी पार्टी के कारेकरता इखटा हुए और सरकार के किराफ जोड़दार नारे वाज़ी इंक इसमें शहीदों के परेवारों का क्या कहाना है क्या उनकी तरफ से कुछ बैद कि अगरा की अज़िया है आया लेकिन आमाद्मी पार्टी चाहिकरताओं ने लेकिना मादमे कारी और शकारी के परिवारों के साथ राधनिया कि भाजपा थाना इलाके में प्रॉपर्टी डीलर वन्विवा की जमीन पर अवैद कबजा कर रहे हैं सुमन नगर में यह प्रॉपर्टी डीलर अपनी जमीन की प्रकरवाह बने हुए वहीं DFO नीरज कुमार ने जानकारी देते हुए बताया कि बनविवा की सुरक्षित भूमी पर किसी भी तरह का आतिक्रमन बरदाश्ट तो नहीं किया जाएगा अगर इस तरह का मामला है तो संबंदित के खिलाफ कारिबाई की जाएगी पांडुकेशर निवासी सोमेश पवार सतोपंथ के अती दुर्गम पैदल मार्क पर साइकल से यात्रा कर वापस लोट आये उन्होंने बद्रिनाथ से सतोपंथ तक 50 किलोमेटर की यात्रा पांच दिन में पूरी की स्वक्ष हिमालाय का संदेश देने और कोरोना से विश्व को मुक्ती की कामना के उद्देश से उन्होंने यात्रा पूरी की है आपको बतादे कि साइकल से पहली बार कोई व्यक्ती सतोपंथ पहुचा है करीब 50 किलोमेटर की इस सफर को 5 दिन में पूरा कर सोमेश पवार बद्रिनाथ लोटे साइकल से कई यात्राएं करने वाले सोमेश का कहना है कि खतरनाक रास्ते पहारी धलान बड़े बोल्डरों को पार करते हुए पहार पर साइकल चलाना खतरनाक तो है लेकिन सासिक वर रोमांच कारी भी है सोमेश साइकिल से जोखिम भरी यात्रा करने के लिए जाने जाते हैं पिछले साल उन्होंने माना गाउं से कन्या कुमारी तक 4035 किलोमीटर की यात्रा साइकिल से पूरी की थे जै बदरी विशाल मेरा नाम सोमेश पुमार और मैं बदरनाध हम से विलॉंग करता हूँ आज मेरी सतोपन्द की साइकिल यात्रा समाप्त हुई है और भगवान बदरी विशाल जी की किरपा से यात्रा बहुत अच्छी रही 50 किलोमीटर की यह यात्रा चार दिन में मैंने समाप्त की है और 25 किलोमीटर की चड़ाई बहुती दुरगम छेत्र सतोपन्द इससे पहले जब मैंने माना से कन्य कुमारी की यात्रा की थी साथी पंच्पद्री की यात्रा और अब साइद मेरे ख्याल से भारत में ये पहली यात्रा होगी सतोपन्त की यात्रा 25 किलोमेटर की खड़ी चड़ाई और सफल रही इसके साथ मेरे साथ मेरे साथ दोस्त और थे इस प्रैक में और मुझी पॉड़ी विकासमवन सवागार मैं डियम ने जिले में चल रहे विकासकारियों की समिक्षा बैटकी जिलादिकारी ने इस दोरान काया कि रिण वितरन में समस्त बैंकों का प्रदर्शन अच्छा रहा है सभी बैंकों के अधिकारियों को निर्देशित किया कि भविश्य में भी इसी प्रकार रिण वितरन का कारे किया जाए जिसमें सरकारी योजना को रेखी विभावों को साथ समन्वे इस्थापित कर बैठक करते हुए लक्ष को हासिल किया जा सके केंदर पोशित योजना की जनपद इस्तरिये मौनिटरिंग समिती की समीक्षा में उन्होंने जिले के 13 ब्लाकों में गठित कमेटी के पदाधिकारी को आवश्यक दिशा निर्देश दिये अब उसके लिए समस्तर बैंक का प्रदर्शन जोई आप एक दुखा यूजना में जिन प्रदर्शन में जिन पर देशन में पौधों को अलग अलग जगों पर लगाया जा रहा है कि यदारनात रेंज के वन शेत्र अधिकारी आरती में ठाड़ी ने बताया कि वन प्रवाग के प्रवागी वन अधिकारी का रियाले में उच्छ तकनीक पौधिशाला में पौधे त्यार किये गए डियाफो अमित कमर ने बताया कि जो लोग कोरोना से ठीक हुए हैं उन्हें इस कारिकर में विशेश तोर पर बुलाया गया है उनके द्वारा पौधे भी लगाए गया है और एक पौधा उनको घर पर लगाने के लिए भी दिया गया है अज हमने भटनगर में बनमौसम मनाया इस बार हमने जो है जो कोरोना से पीडिक है जो लोग उससे स्वस्त हुए हैं उन लोगों से विरक्षव रोपन करवाया है क्योंकि वो लोग जानते हैं कि oxygen की क्या महत तो है और मुझे खुशी इस बात की कि लोगों ने जो है बढ़ चरतर जो है इस मरमौसम में जो है इसालिया और सभी ने जो है उन विरक्षव को जो लगाए उनको बचाने की जिम्मेदारे लिए हरिद्वार के बीएचेल शेत्र में उस समय हरकम मच गया जब एक सांप स्कूटी में घुश गया जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी के साथ वाइरल हो रहा है वाइरल वीडियो में ब्लैक कलर की स्कूटी से खतरनाक कोब्रा सांप को वन विवाग की टीम के दवार कर सांप के सकूटी से बाहर निकाला है कि वहिस सितारगंच में इस में का काला कारोबार धरले से फलफूल रहा है इस अवैब कारोबार को रोकने के लिए पुलिस लगातार अभयान चला कर में की तसकरी करने वालों पर शिकंज्जा कस रही है पुलिस ने इसी अभ्यान के तहट मुखिर की सूचना पर एक स्मैक तसकर को गिरफतार किया है। सरकड़ा चौकी इंचार्ज ललित बिश्ट ने टीम के साथ आरके ढ़ाबा पुराना हाईवे पर च्छापा मार कर एक स्मैक तसकर को गिरफतार किया। पुलिस की गिरफ्त में आये तसकर का नाम सुभाश है और उत्तर बदेश का रहने वाला है आरूपी के पास से करीव 31 ग्राम इसमैक बरामत की है पुलिस ने आरूपी के खिलाफ कानून कारिवाई करते हूँ उसे जिल बेज दिया है कि पुराना है वहां से इस व्यक्ति को पगणा गयता है इसके पास से कराम करीब इसमैक पुलबट्या के पास वहीं उदम सिंग नगर जिले के पंतनगर थाना इलाके में जुए को लेकर हुए विवाद में दोस्त में दोस्त को गोली मारती गोली चलने की आवास सुनकर पड़ा हुआ था आननफानन में लोगों ने पुलिस को सूचना दी और घायल युवक को अस्पदाल में भरती कराया जहां युवक की हालत गंभीर बताई जा रही है आपको बता देंगे पूरा मामला नगला किच्छा मार पर इस्तित प्राग पाम का है जहां पर कुछ ल बारने के बाद परार चल रहा है जिसकी गिरफतारी के लिए पुलिस लगातार दविश भी दे रही है फिलाल पीडित की हालत गंभीर बनी हुई है कि देपाद संतिपुरी छेतर में उधम सिंग नगर के एसेसपी दली कुमार सिंग पहुंचे जहां गोलिकांड हुआ था और उनके घरवालों को सांतुना दिया और उनके द्वारा कहा गया कि जिसने भी इस गोलिकांड में किया है उसको जल्दी सी जल्दी फकड़ा ही है जो आरूपी को पकड़ने के लिए दर बर्च छापे मारी कर रहे हैं और फिलाल उसके घर से उसकी मिसिस को बुलिटिन में फिलाल वजितना ही आप देखते रहे हैं प्रैंटी झाल झाल उसके टको आपड़ने कि जाहे हैं ।